4th semester history की यूनिट सेकंड है। आपके सब्जेक्ट रिलेटेड वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में पड़े हुए क्वेश्चंस दिए हैं, वो सारे सिलेक्टेड question हैं जो परीक्षा में आने की सम, पूरी संभावना है। इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति का चिन्ह सर्वप्रथम दिखाई दिए तो आ सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में। औद्योगिक क्रांति के दिनों में श्रमिक से कितने घंटे कार्य लिया जाता था? तो बा दस घंटे। दास कैपिटल पुस्तक के लेखक कौन थे? तो सा कार्ल मार्क्स। सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में आठ तकवे वाले चरखे का आविष्कार किसने किया था? तो द जेम्स हारग्रीव्स। अठारह सौ सत्तर ईस्वी में कृषि प्रधान देश हो गया था? तो द उपरोक्त सभी, जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड। पशुओं की नस्ल सुधारने के उपाय किए थे? तो द बेकवेल ने। जल शक्ति से चलने वाले करघे का आविष्कार किया था? आ एडमंड कार्टराइट। पत्थर के कोयले से लोहे को गलाने वाली भट्टी लगाई गई थी तो ये सा स्कॉटलैंड में। व्यापारी पूंजीवाद आधारित था तो सा व्यापार, लूट और दासता पर। जेम्स वाट किस लिए जाना जाता था? तो ये भाप इंजन के लिए जाना जाता था। मानव जीवन के क्षेत्र पर औद्योगिक क्रांति की न्यूनतम प्रभाव पर। कैपिटलिज्म शब्द किसने प्रचारित किया था? तो इसका आंसर है आपका सा सेंट साइमन। जेम्स मिल कौन था? तो द स्कॉटिश इतिहासकार। फ्री मार्केट इकोनॉमी अथवा फ्री एंटरप्राइज इकोनॉमी का क्या अर्थ है? तो बा पूंजीवादी। औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप किसका प्रादुर्भाव हुआ था? तो बा पूंजीवाद। द वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक किसकी रचना है? तो द एडम स्मिथ की। कृषि क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो बा इंग्लैंड में। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत किस उद्योग धंधे से हुई थी? तो द सूती वस्त्र। कारखाना व्यवस्था को जन्म दिया तो सा रिचर्ड आर्कराइट। स्टंप अधिनियम को कब बर्खास्त किया गया? तो आ सत्रह सौ छियासठ में। इंग्लैंड की संसद को अमेरिका पर कर लगाने का पूरा पूरा अधिकार है, किसकी घोषणा है? तो ये बा ग्रीनेवेल की घोषणा है। सन सत्रह सौ सड़सठ में किन किन वस्तुओं पर सीमा शुल्क लगाया गया? सा चाय, शीशा, कागज, सिक्का, धातु और रंग। अपनी जान बचाने हेतु चली गोली को क्या कहा गया? आ बोस्टन हत्याकांड। बोस्टन के पत्र व्यवहार समिति का गठन कब किया गया? तो द सत्रह सौ बहत्तर में। लेवी प्रेस्टन नामक अमेरिकी व्यक्ति ने लैंकेस्टर नामक युद्ध में भाग लेने के लिए यात्रा की। आ पैदल। महाद्वीप के कांग्रेस अधिवेशन में किसने भाग नहीं लिया? द जॉर्जिया ने। अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा कब की गई? बा चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को। अमेरिकी संविधान कब लागू हुआ? तो द इक्कीस जून को। थॉमस पेनी द्वारा लिखी गई पुस्तक है तो द ये सब। बोस्टन टी पार्टी की घटना कब हुई थी? तो सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर को। अमेरिका की खोज चौदह सौ बानवे ईस्वी में किसने की थी? तो आ क्रिस्टोफर कोलंबस। पेरिस की संधि किस वर्ष हुई? तो सा तीन सितंबर सत्रह सौ तिरासी। अमेरिकी उपनिवेशों मैसाचुसेट्स, कनेक्टिकट तथा न्यू हैम्पशायर को किसने बसाया? तो द इंग्लैंड की प्यूरिटन ने। अमेरिका की पहली ब्रिटिश बस्ती थी तो सा जेम्स टाउन। वेस्ट इंडीज का ग्रेनाडा द्वीप इंग्लैंड का उपनिवेश कब बना? तो द सत्रह सौ तिरसठ।
सत्रह सौ छिहत्तर में जॉर्ज वाशिंगटन ने अमेरिका में नियुक्त किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल को हराया? तो इसका है द लॉर्ड कॉर्नवालिस। फ्रांस का कौन सा शासक इस प्रकार जाना गया? फ्रांस का सम्राट, इटली का राजा, फ्रांसीसी गणतंत्र का प्रथम कौंसल, राइन संघ का संरक्षक। तो इसका द नेपोलियन बोनापार्ट प्रथम। किस युद्ध के बाद नेपोलियन बोनापार्ट को फ्रांसीसी सेना में ब्रिगेडियर जनरल का पद प्राप्त हुआ? तो आ टूलो। नेपोलियन बोनापार्ट कब इटली का राजा घोषित किया गया? तो सा 1805 को। नेपोलियन बोनापार्ट की मृत्यु का स्मारक कहाँ बना हुआ है? तो बा लेस इनवैलिडेज पेरिस। नेपोलियन बोनापार्ट की प्रथम जीवन संगनी का नाम क्या था? तो बा जोजेफिन डी ब्यूहिर्नियस। टिलसिट की संधि किस युद्ध का परिणाम थी? तो द फ्रीडलैंड। लिपजिंग का युद्ध कब हुआ था? तो बा 1813। 1814 में नेपोलियन बोनापार्ट को किस स्थान पर निर्वासित कर दिया गया था? तो बा सेनेट सेंट हेलेना। सेंट हेलेना द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो बा दक्षिण अमेरिका। वाटरलू के मैदान में किसकी पराजय हुई थी? तो आ द ड्यूक ऑफ वेलिंगटन की। नेपोलियन बोनापार्ट ने किस देश के विरुद्ध महाद्वीप व्यवस्था की घोषणा की थी? तो आ इंग्लैंड। टिलसिट की संधि कब हुई? तो द 1807 में। नेपोलियन के जीवन का अंतिम युद्ध था सा वाटरलू का युद्ध। वाटरलू की पराजय के बाद नेपोलियन को कहाँ भेजा गया? बा सेंट हेलेना द्वीप। नेपोलियन बोनापार्ट के बाद फ्रांस का शासक कौन बना? बा लुई अठारहवां। नेपोलियन बोनापार्ट ने अपने शासन के द्वितीय चरण में कितने दिन शासन किया? तो आ सौ दिन। किस युद्ध को नेपोलियन बोनापार्ट की निर्णायक पराजय के रूप में जाना जाता है? उत्तर बा वाटरलू। नेपोलियन का जन्म कहाँ हुआ था? तो बा पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को। नेपोलियन ने फ्रांस का प्रथम कौंसिल कब बना? तो आ सत्रह सौ निन्यानवे को। नेपोलियन ने ऑस्ट्रिया को कब परास्त किया? तो द 1805 को। नेपोलियन ने प्रशिया को कब परास्त किया? तो द 1806 को। नेपोलियन का स्वभाव था आ जिद्दी। सत्रह सौ नवासी की फ्रेंच क्रांति का अंत किसके सत्तारूढ़ होने पर हुआ था? तो द नेपोलियन. बर्लिन विज्ञप्ति का प्रकाशन कब हुआ था? अठारह सौ छह ईस्वी में। नेपोलियन ने अपनी उम्र से छह वर्ष बड़ी महिला से विवाह किया था, उसका नाम क्या था? बा जोजेफाइन ब्यूहर्ने। नेपोलियन बोनापार्ट का वास्तविक गौरव उसके किस कार्य में निहित था? तो बा विधि संहिता। नेपोलियन ने मिस्र के किस बंदरगाह पर अधिकार किया था? तो इसका हिस्सा अलेक्जेंड्रिया। मैं कोई मामूली व्यक्ति नहीं हूँ, आचरण तथा नैतिकता के नियम मेरे ऊपर लागू नहीं होते, यह किसके शब्द हैं? तो सा नेपोलियन की। पिरामिड का युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो सा फ्रांस तथा मिस्र। नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का रहने वाला था? तो बा फ्रांस का। आधुनिक यूरोप का निर्माता कहा जाता है? तो आ नेपोलियन को। नेपोलियन ने 1807 ईस्वी में किस युद्ध में रूस को परास्त किया था? तो द फ्रीडलैंड को। नेपोलियन ने स्पेन के किस सम्राट को सिंहासन से हटाया था? आ चार्ल्स चतुर्थ को। ब्रिटिश सेना का सेनापति वाटरलू के युद्ध में कौन था? तो बा ड्यूक ऑफ वेलिंगटन। नेपोलियन ने रूस को कब परास्त किया? तो बा 1807 ईस्वी में। नेपोलियन की मृत्यु के समय उसकी आयु थी सा उनचास वर्ष। नेपोलियन ने बिना किसी भारी विरोध मास्को में कब प्रवेश किया? आ चौदह सितंबर 1812।